नमस्कार दोस्तों, <clears throat> मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने channel prabhat tiwari study iq पे। अक्सर आप लोगों का ये कमेंट्स बहुत ज़्यादा आता है दोस्तों। आज मैं थोड़ा सा वीडियो को विस्तार में बना रहा हूँ, थोड़ा सा लंबा भी हो जाएगा तो उसके लिए आप पैनिक मत होना, लेकिन हाँ यहाँ से सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आपके tgt pgt भर्ती की क्वालिफिकेशन से रब, आ, सब संबंधित सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन से संबंधित आप लोगों का सारा डाउट्स दूर हो जाएगा। बस थोड़ा सा वीडियो को आप लोग धैर्यपूर्वक देखिए दोस्तों, और ये मैं यकीन दिलाता हूं कि आप लोगों के जितने भी कमेंट्स आ रहे क्वारीज, क्योंकि बेसिकली दोस्तों मैं कमेंट्स और क्वारीज को लेने के बाद ही प्रॉपरली वीडियो बनाता हूं कि आप लोगों का मैं सारे डाउट्स दूर करूं। तो इस वीडियो में दोस्तों बेसिकली हम चर्चा करने वाले हैं कि नई जो 27000 tgt pgt दस्तक दे रही है आप लोगों की, उसमें आप लोगों का क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, कहां पर बीएड की अनिवार्यता है, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कैसे बनता है, और कुछ विषयों को जो बता रहे थे कि ये ये विषय बाहर जा रहे हैं या फिर अंदर आ रहे हैं। तो दोस्तों इसमें मैं चर्चा करूंगा कि कौन-कौन से विषय जो पीजीटी में अनिवार्य रहते हैं और टीजीटी में अनिवार्य रहते हैं, ठीक है, और किस विषय के लिए दोस्तों आपको बीएड अनिवार्य होता है या फिर नहीं। हर टॉपिक पे चर्चा करूं उससे पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नया विजिट करें तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा देना, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय समय तक पहुंचता रहे। दोस्तों जानकारी को दो, इसके लिए तो आप सभी को पता है कि कुछ ना कुछ ऑफिशियल नोटिफिकेशन हो, होना चाहिए। तो ये जो नोटिफिकेशन आपको देख रहा है विज्ञापन दोस्तों जो आपका tgt pgt का आया है, आप लोगों का पीजीटी का है, ठीक है, ये पीजीटी का है बेसिकली, आप लोग ध्यान दीजिएगा, पीजीटी का ये है, टीजीटी का नहीं है, पीजीटी का है 2021 की वैकेंसी का। तो आप सभी को पता है कि 16/3/2021 से पंजीकरण की तिथि हुई थी। ऑनलाइन शुल्क जमा करने की जो तिथि थी ये भी यहाँ पर मेंशन किए हैं, पूरा यहाँ पर दिए हैं, और विज्ञापन कब निकाला गया था, ठीक है। आइए जो हमारे लिए काम काम की चीज़ें हैं उसी पे हम डिस्कस करते हैं दोस्तों कि हमारा काम की चीज़ क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, चलिए मैं लिए चलता हूँ कि आवेदन शुल्क के बारे में कई लोग पूछ रहे थे कि सर आवेदन शुल्क कितना लगता है। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर अनारक्षित जिसको आप जनरल बोलते हैं उनको लिए आवेदन शुल्क दोस्तों सात सौ रुपये है, ठीक है। और ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क ये लेते हैं तो इसका भी पचास रुपये, कुल मिलाकर साढ़े सात सौ रुपये लगता है। ईडब्ल्यूएस वालों को टोटली साढ़े छः सौ रुपये लगता है, ओबीसी वालों का भी साढ़े सात सौ लगता है, और अनुसूचित जाति का साढ़े चार सौ और एसटी जिसको आप अनुसूचित जनजाति कहते हैं इसका दोस्तों ढाई सौ ढाई सौ रुपये लगता है, ठीक है। यहाँ पर सारी बातें यहाँ पर दी गई हैं। अब दोस्तों बेसिकली आइए जो हमारे काम काम की चीज़ें दोस्तों, यहाँ पर मिनिमम एज दोस्तों आपकी, ठीक है, इक्कीस एक जुलाई 2021 को 21 वर्ष से कम ना हो, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप 21 वर्ष की अवस्था पीजीटी के लिए दोस्तों कंप्लीट कर चुके हो, मिनिमम आपकी होना चाहिए। चलिए आगे यहाँ पर मैं आपको और प्रोसेस दिखाता हूँ, ठीक है। अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं, अगर आप बी बी पी एड किए हैं तो फिर आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। चलिए नीचे स्क्रॉल करके मैं दिखाता हूँ।
चलिए आप लोगों का एक क्वेश्चन आ रहा था ना कि पीजीटी में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं और आने वाली 2022 की वैकेंसी में कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेंगे। तो ध्यान दीजिए, हिंदी रहती है आपकी, मैथ रहती है, आ, आपकी यहाँ पर होम साइंस रहता है, इकोनॉमिक्स रहता है, हिस्ट्री रहता है, इंग्लिश रहता है, आर्ट रहता है और नागरिक शास्त्र रहता है, भूगोल रहता है, मनोविज्ञान रहता है, शिक्षा शास्त्र रहता है, समाज शास्त्र रहता है, संस्कृत रहता है, जीव विज्ञान रहता है, भौतिक विज्ञान रहता है, रसायन विज्ञान रहता है, शारीरिक शिक्षा रहती है, वाणिज्य रहता है, कृषि विज्ञान, सैन्य विज्ञान, तर्कशास्त्र रहता है, ठीक है। ये दोस्तों आप लोगों को जो सीटें हैं बेसिकली रहती हैं आपकी पीजीटी में, इतनी सारी सीटें आप लोग देख लीजिएगा। जो लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आराम से ले लीजिए। 2021 का दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। आप लोगों को जो क्वेश्चन आ रहा था कि सर कौन-कौन सी सीटें हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट की सीटें हैं, तो यहाँ पर सीटों की संख्या भी मेंशन की गई थी, पिछली भर्ती में कितनी आई थी। अब आप लोगों का एक क्वेश्चन आ रहा था होगा कि सर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन किस तरह से बनाए, चलिए उसको भी मैं आपको दिखाई देता हूँ कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या था 2021 की भर्ती में और अभी आने वाली भर्ती में भी सेम प्रोसेस रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनाया गया है, हिंदी के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो हिंदी में दोस्तों आप एमए होना चाहिए, ठीक है। अगर आप हिंदी से अप्लाई करना चाहते हैं पीजीटी के लिए तो पहला नंबर तो आप हिंदी से एमए होना चाहिए, तथा इसके साथ एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दोस्तों संस्कृत के साथ आप दोस्तों बीए किया होना चाहिए, ठीक है। बीए अथवा शास्त्री परीक्षा राजकीय संस्कृत कॉलेज वाराणसी आप संपूर्णानंद विश्वविद्यालय से प्राप्त हो, मतलब आप संस्कृत हो कहीं से भी प्राप्त हो, लेकिन दोस्तों आपको एम ए अगर हिंदी से दोस्तों किए हैं, अगर आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं तो आपका संस्कृत दोस्तों यहाँ पर अनिवार्य रहेगा, जो लोग हिंदी से क्वेश्चन कर रहे थे। इसी प्रकार मैथ में दिए हैं दोस्तों, मैथ्स का यहाँ पर दिए हैं आपका एमए तथा एमएससी दोस्तों दोनों ही आपका मैथ से होना चाहिए, इस बात को ध्यान देना, ठीक है। अगर आप ऑनर्स किए हैं तब भी दोस्तों आपका चल जाएगा। गृह विज्ञान की बात करें तो गृह विज्ञान दोस्तों एमए, ठीक है, एमए या फिर एमएससी जो है आपका गृह विज्ञान से होना चाहिए, अथवा दोस्तों अर्थशास्त्र से होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दिए हैं पूरा प्रोसेस एम, यहाँ पर गृह विज्ञान का आप लोग देख लीजिएगा। इंग्लिश की बात करें तो दोस्तों इंग्लिश का भी यहाँ पर दिया है, नियमा नियमानुसार स्थापित उत्तर प्रदेश अथवा किसी अन्य प्राप्त महाविश्वविद्यालय से अंग्रेजी विषय से स्नातकोत्तर उपाधि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री, किसी ट्रेनिंग कॉलेज से एलटी डिप्लोमा या मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एजुकेशन में डिग्री या डिप्लोमा रखने वाले को प्राथमिकता दोस्तों यहाँ पर दी जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों अंग्रेजी से भी अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपका एम ए दोस्तों इंग्लिश से होना अनिवार्य है, ठीक है। और इसी प्रकार दोस्तों सारे सब्जेक्ट का यहाँ पर मेंशन किए हैं, आप लोग देख लीजिएगा। कला का भी दिए हैं दोस्तों यहाँ पर, कला के लिए अगर आप कला से करना चाहते हैं तो ये पूरा प्रोसेस दिए हैं। और आप लोगों के लिए अगर कोई भी छूट लेना चाहते हैं तो दोस्तों बीएड और एमएड पीएचडी जिनके पास ये सारे प्रमाण पत्र हैं दोस्तों, तो उनको यहाँ पर छूट मिल जाएगी। कितनी छूट मिलेगी दोस्तों, इसके लिए मैं यहाँ पर नीचे दिखाऊंगा कितनी छूट आपको मिलेगी, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस दिए हैं संस्कृत में दोस्तों, ये देख लीजिए, संस्कृत का अपना देख लीजिएगा दोस्तों। और इसका अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस पीडीएफ का लिंक भी आप लोगों को दे दूंगा, आप लोग कमेंट सेक्शन बता देना, मैं यहाँ पर इस पीडीएफ की लिंक दे दूंगा, ठीक है। बहरहाल अपना अपना सब्जेक्ट देख लीजिएगा, क्या दोस्तों यहाँ पर मान मांगे हैं आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों यहाँ पर बात आ जाती है, थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल करके जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये आपका शिक्षा शास्त्र हो गया दोस्तों, ये और जीव विज्ञान का हो गया। चलिए मैं जो बेसिकली आप लोगों को कुछ चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर छूट कितनी होती है और कितने नंबर की आपकी परीक्षाएँ कराई जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, जो आपकी लिखित परीक्षा पीजीटी में होगी 425 अंकों की होगी, साक्षात्कार आपका दोस्तों 50 अंक का होगा और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड नियमावली के अंतर्गत दोस्तों 25 अंक आपको दोस्तों बोनस में दिए जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई डिग्री है, जैसे आपने कोई उपाधि धारण की है तो 2% अंक, आपने बीएड किया है या फिर एमएड किया है तो भी आपको वहाँ पर अंक मिलेगा। तो कहने का मतलब है 25 नंबर आपको बोनस मिलते हैं, 50 नंबर इंटरव्यू को होता है और 425 नंबर की परीक्षा होती है। टोटली 500 का होता है। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन बन रहा हो तो कमेंट सेक्शन बता देना, मैं सारे क्वेश्चन को रीड करता हूं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, जय भारत।